भाई रिसेंटली केरला हाईकोर्ट ने अपनी एक जजमेंट में वहां की फिल्म इंडस्ट्री से जुड़ी हुई ऑर्गेनाइजेशंस को ये आदेश दिया कि उन सभी ऑर्गेनाइजेशंस को मिलकर पॉश एक्ट के तहत, यानी कि prevention of women from sexual harassment at work act के तहत एक जॉइंट कमेटी का गठन करना चाहिए, ताकि कल को अगर फिल्म इंडस्ट्री से जुड़ी हुई महिलाओं को किसी प्रकार की sexual harassment at work place झेलनी पड़ती है तो वो इस कमेटी के पास जाकर अपनी शिकायत दर्ज करा सकें। ये पहला मौका नहीं है जहां पर पॉश एक्ट यहां पर चर्चा का विषय बना है। आपको याद होगा कि कुछ साल पहले मी टू मूवमेंट यहां पर नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर हमें देखने को मिली थी, जिसके तहत बहुत सारी महिलाओं ने खुलासा किया था कि उन्हें वर्क प्लेस पे sexual harassment अमूमन देखने को मिलती है या झेलनी पड़ती है। ऐसे में आज की अपनी इस वीडियो में हम बात करेंगे इस एक्ट के मेन प्रोविजंस की, साथ ही में हम देखेंगे कि क्या है इस एक्ट का बैकग्राउंड जिसके तहत इसकी इवोल्यूशन हुई है। So welcome to StudyIQ, my name is Chand Kuba and let's begin with the video. सबसे पहले तो हम देखते हैं इस एक्ट का प्रियम्बल। अब देखिए दोस्तों, जब प्रियम्बल की बात करते हैं तो प्रियम्बल में एक्ट का सार बता दिया जाता है, यानी कि इस एक्ट को बताने का मुख्य उद्देश्य क्या है वो यहाँ पर बता दिया जाता है। इसके प्रियम्बल में तीन पैराग्राफ्स हमें देखने को मिलते हैं, बहुत ही खूबसूरती से ये प्रियम्बल लिखा गया। सबसे पहले वही देख लेते हैं। कहता है जी, an act to provide protection against sexual harassment of women at work place, यानी कि मुख्य कारण क्या है, महिलाओं को सुरक्षा प्रोवाइड करना ताकि उन्हें sexual harassment at work place ना झेलनी पड़े। दूसरी बात यह कि यहां पर बताया गया कि हमारे चार फंडामेंटल राइट्स का हनन होता है, महिलाओं के चार मुख्य यहां पर मौलिक अधिकारों का हनन होता है अगर उन्हें यहां पर sexual harassment झेलनी पड़ती है। कौन से कौन से? कहता है जी सेक्शन 14 एंड 15 जो कि हमें बराबरी का अधिकार देते हैं, इक्वालिटी का अधिकार देते हैं। अगर मैं यहाँ पर डिस्क्रिमिनेट मेरे खिलाफ हो रहा है मेरे लिंग के आधार पर, तो मेरा वो बराबरी का अधिकार गया, क्योंकि मैं महिला हूं, तो यहाँ पर क्या हुआ, मुझे यहाँ पर sexual harassment झेलनी पड़ी, मेरी बराबरी गई। फिर कहता है जी आर्टिकल 19 में हर व्यक्ति के पास, चाहे वो पुरुष हो या महिला हो, जो भी नागरिक हैं भारत के, उनके पास ये अधिकार है कि वो भारत में कहीं पर भी कोई भी व्यवसाय यहाँ पर शुरू कर सकते हैं या कोई भी कार्य यहाँ पर करके अपने पैसे कमा सकते हैं। ऐसे में अगर महिलाओं के मन में ये डर बिठा दिया जाता है कि उन्हें sexual harassment झेलनी पड़ेगी एट वर्क प्लेस, तो वो यहाँ पर अपने अधिकारों का इस्तेमाल नहीं कर सकती हैं जो कि 19 में उन्हें मिले हुए हैं। फिर कहता है जी आर्टिकल 21 आपको देता है right to life and liberty. अब मेरे मन में अगर ये डर बैठ गया, अगर मान लीजिए किसी महिला के मन में ये डर बैठ गया कि वो ऑफिस में नहीं जा सकती हैं या ऑफिस में जाएंगी तो उन्हें sexual harassment झेलनी पड़ेगी, तो आर्टिकल 21 में जो उनको अधिकार मिले हुए हैं, that is right to life and liberty, वो भी यहाँ पर छिन जाता है। सो उन अधिकारों को बचाने के लिए भी इस एक्ट को लाया गया। साथ ही में यहाँ पर थर्ड पैराग्राफ में यह भी बता दिया गया कि भारत ने 1993 में एक कन्वेंशन साइन किया था, that was the convention on the elimination of all forms of discrimination against women. अब उस कन्वेंशन की जो डिमांड थी उसको भी फुलफिल करने के लिए इस एक्ट को लाना जरूरी था। सो ये तीन पर्पस यहाँ पर बताए गए इस एक्ट में जिनकी वजह से इस एक्ट को लाया गया। अब हम बात करते हैं इसके बैकग्राउंड की। देखिए, हमें देखने को मिलता है कि जब भी sexual harassment की बात आती है एट वर्क प्लेस तो सबसे पहले जिक्र आता है विशाखा गाइडलाइंस का। अब क्या थी विशाखा गाइडलाइंस, क्या था सुप्रीम कोर्ट का सारा मामला, उसे यहाँ पर समझते हैं। देखिए, हुआ ये कि 1992 में एक सोशल एक्टिविस्ट रही महिला जिनका नाम था श्रीमती भंवरी देवी, उन्हें यहाँ पर गैंग रेप का सामना करना पड़ा अनफॉर्चुनेटली। अब पूरा मामला क्या था जानते हैं। देखिए, जो भंवरी देवी जी थी वो यहाँ पर एक women's development programme of government of Rajasthan का हिस्सा थी, यानी कि राजस्थान गवर्नमेंट के एक प्रोग्राम जिसका नाम था विमेंस डेवलपमेंट प्रोग्राम, उसका एक हिस्सा थी, जिसके तहत वो महिलाओं एवं बच्चों की भलाई के लिए यहाँ पर कार्य कर रही थी। उन्हें पता चलता है कि उन्हीं के गांव में यहाँ पर जो है दो छोटे छोटे बच्चों की यहाँ पर शादी करवाई जानी है। उन परिवारों को समझाने की उन्होंने पुरजोर कोशिश की। अल्टीमेटली जब परिवार नहीं माने तो उन्हें शिकायत देनी पड़ी पुलिस में। अल्टीमेटली एक दिन के लिए वो शादी रुक जाती है, लेकिन बाद में वो शादी जो है हो ही जाती है। बट इसका नतीजा भंवरी देवी को यहाँ पर झेलना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पर उन लोगों के द्वारा इनके साथ यहाँ पर गैंग रेप जैसी घटना को अंजाम दिया गया। अल्टीमेटली जब इनका केस लोकल कोर्ट में पहुंचता है, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट में पहुंचता है, वहां पर भी इन्हें न्याय नहीं मिलता है। हाई कोर्ट में भी इनका केस जो है बहुत ही लंबा खिंचता है, अल्टीमेटली वहां पर भी इन्हें न्याय की उम्मीद खत्म हो जाती है। हुआ ये कि इनके केस के तहत पूरे देश में, इनके केस को देखते हुए पूरे देश में यहाँ पर एक बहुत यहाँ पे काइंड ऑफ मूवमेंट शुरू हो जाती है। बहुत सारी जो महिलाओं के राइट्स के लिए जुड़ी हुई ऑर्गेनाइजेशंस थी इकट्ठी होती हैं और विशाखा नाम के प्लेटफॉर्म को बनाती हैं। एंड इसी प्लेटफॉर्म के द्वारा एक PIL दायर की जाती है सुप्रीम कोर्ट में, यानी कि एक याचिका दायर की गई सुप्रीम कोर्ट में। अब सुप्रीम कोर्ट ने इसी केस को उठाया, 1997 का ये केस बना, Vishakha versus state of Rajasthan का ये केस बना। एंड इस केस में विशाखा की तरफ से जो डिमांड की गई थी वो ये थी कि गाइडलाइंस लाई जानी चाहिए सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, जिनके तहत यहाँ पर महिलाओं का बचाव हो सके from sexual harassment at work place. Ultimately supreme court ने यहाँ पर विशाखा गाइडलाइंस लेकर आया। इन गाइडलाइंस में बताया गया कि sexual harassment at work place का मतलब क्या होगा, एम्प्लॉयर्स की क्या जिम्मेवारी होगी, एम्प्लॉइज की क्या जिम्मेवारी होगी, महिलाओं के क्या क्या अधिकार होंगे। सो वो सब यहाँ पर बताया गया।
इन गाइडलाइंस को कानून की शक्ल मिलती है इस एक्ट के द्वारा। अल्टीमेटली हमें देखने को मिलता है कि पॉश एक्ट आता है 2013 में। आपको याद होगा कि 2012 में निर्भया केस हुआ था, पूरे देश को दहलाया उस केस ने। अल्टीमेटली 2013 में सरकार को ये रियलाइज़ हुआ कि वर्क प्लेस पे जो sexual harassment महिलाओं को झेलनी पड़ती है उसे कानूनी जामा पहनाने की ज़रूरत है। सो ये एक्ट लाया गया 2013 में। इस एक्ट का जो पूरा नाम है वो हमने देखा कि sexual harassment of women at work place prevention prohibition and redressal act 2013, short में इसे पॉश एक्ट भी कहा जाता है। अब हम बात करेंगे इस एक्ट के फीचर्स की। देखिए भाई, सबसे पहला फीचर तो ये है कि ये जो एक्ट है पूरे भारत में लागू होता है। दूसरी बात ये कि इसमें बहुत सारी डेफिनेशंस दी गई हैं, जिसमें से मेन डेफिनेशन है एग्रीव्ड वुमेन। अब एग्रीव्ड वुमेन का क्या मतलब होगा इस एक्ट में, वो यहाँ पर बताया गया है। देखिए भाई, एक ऐसी महिला जिसे यहाँ पर sexual harassment झेलनी पड़ी है वर्क प्लेस पे, उसे स्पष्ट रूप से यहाँ पर एग्रीव्ड वुमेन कहा गया। क्या कहा गया कि मान लीजिए एक महिला है जो कि एक वर्क प्लेस पे sexual harassment झेलती है, वो महिला किसी भी एज की हो सकती है, वो महिला वहां पर काम करती हो या ना भी काम करती हो, लेकिन अगर एक वर्क प्लेस जैसे कि किसी ऑफिस में, चाहे वो प्राइवेट हो या सरकारी हो, अगर एक दफ्तर में उसे यहाँ पर वर्क प्लेस पे sexual harassment झेलनी पड़ती है तो वो यहाँ पर एग्रीव्ड वुमेन होगी। दूसरी बात ये कि ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ वर्क प्लेस पे यानी कि ऑफिस में या दफ्तर में ही वहाँ पर उन्हें जो है sexual harassment का सामना करना पड़े। बहुत सारी महिलाएं घरों में भी काम करने के लिए जाती हैं। तो अगर किसी महिला को किसी के घर में, जैसे मान लीजिए हमारे भी घरों पर, सबके घरों पे क्या होता है कि हेल्पर्स के रूप में, मेड्स के रूप में, कुक्स के रूप में महिलाएं काम करने के लिए आती हैं। अब कहते हैं जी अगर वहां पर भी उन्हें sexual harassment फेस करनी पड़ती है, वो भी यहाँ पर क्या होंगी, एग्रीव्ड महिला की कैटेगरी में आ जाएंगी इस एक्ट के तहत। दूसरी बात ये कि sexual harassment का क्या मतलब होगा अपने आप में, वो भी यहाँ पर बताया गया। देखिए सुप्रीम कोर्ट ने ये डेफिनेशन दी थी विशाखा गाइडलाइंस में, उसी डेफिनेशन को आगे कंटिन्यू किया गया इस एक्ट में। क्या कहा गया वो देख लेते हैं। सेक्शन 2 में, सेक्शन 2N में यहाँ पर बताया गया sexual harassment का मतलब, कहता है जी फिजिकल कॉन्टैक्ट एंड एडवांसेस। देखिए फिजिकल कॉन्टैक्ट मतलब क्या, किसी को छूना या फिर एडवांसेस। दूसरा क्या है, डिमांड और रिक्वेस्ट फॉर सेक्सुअल फेवर। तीसरा क्या है, मेकिंग सेक्सुअली कलर्ड रिमार्क्स, यहाँ पे भद्दी टिप्पणियां करना। चौथा क्या हो गया, कहता है जी शोइंग पोर्नोग्राफी। एंड पांचवा क्या हो गया, any other unwelcome physical, verbal और non verbal conduct of sexual nature, यानी कि सेक्सुअल नेचर का कोई भी फिजिकल या फिर नॉन फिजिकल वर्बल जो भी कंडक्ट हो सकता है वो सभी sexual harassment की कैटेगरी में आ जाएगा। दूसरी बात ये कि वर्क प्लेस की डेफिनेशन, जैसे कि अभी मैंने कहा कि भाई वर्क प्लेस तो बहुत सारे हो सकते हैं। आप महिलाओं को काम करते हुए देखते हैं, सरकारी अफसरों में, सरकारी ऑफिसेज में भी महिलाओं को काम करना देखते हैं आप, प्राइवेट ऑफिसेज में भी, तो वो भी यहाँ पर वर्क प्लेस हो गया। हॉस्पिटल्स में या नर्सिंग होम्स में भी काम करती हैं महिलाएं, या फिर स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूशंस हो गए, स्टेडियम्स हो गए, वो भी इसमें आ गया, एनजीओज भी इसमें आ गया यहाँ पर। And any place visited by the employee, अब महिला को अपने दफ्तर के काम के पर्पज से कहीं पर जाना पड़ता है या फिर महिला को दफ्तर की तरफ से कोई व्हीकल या ट्रांसपोर्टेशन का साधन प्रोवाइड किया जाता है। अब इस दौरान भी अगर उनके साथ यहाँ पर कोई छेड़छाड़ होती है या sexual harassment उन्हें झेलनी पड़ती है, वो भी यहाँ पर वर्क प्लेस की डेफिनेशन में आ जाएगा। एंड आखिरी में बताया गया कि किसी का घर जहाँ पर महिलाएं काम करने के लिए आ रही हैं, वहां पर अगर कोई यहाँ पर छेड़छाड़ होती है तो वो भी वर्क प्लेस की डेफिनेशन में आ जाएगा। अब सेक्शन 3 में यहाँ पर एक्सप्लिसिटली मना कर दिया गया कि भाई किसी महिला के साथ यहाँ पर sexual harassment at work place नहीं हो सकती है। दूसरी बात ये कि sexual harassment at work place के कुछ सर्कमस्टांसेस भी बता दिए गए, जैसे कि अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति यहाँ पर किसी महिला से सेक्सुअल फेवर मांगता है ये कहते हुए या ये वादा करते हुए कि आगे उन्हें दफ्तर में प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट मिलेगी, यानी कि उन्हें मुख्य रोल निभाने का या अच्छा यहाँ पर सैलरी पैकेज या कुछ भी प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट हो सकती है, तो ऐसे में उन्हें यहाँ पर sexual harassment की कैटेगरी में रखा गया, वो यानी कि एक sexual harassment का एक एग्जाम्पल हो गया। या फिर कोई यहाँ पर व्यक्ति किसी अपनी सबॉर्डिनेट महिला को यहाँ पर ये थ्रेट करता है, या किसी को भी अपनी जो ऑफिस में काम करने वाली महिला है उसे ये थ्रेट करता है कि अगर आपने सेक्सुअल फेवर मुझे नहीं दिए तो आपको यहाँ पर आपके फ्यूचर के लिए अच्छा नहीं होगा, आपके जॉब के लिए अच्छा नहीं होगा, या फिर आपके लिए हम जो है जीना मुश्किल कर देंगे, आपका जॉब यहाँ पे ख़त्म कर देंगे, वो सारी चीज़ें यहाँ पर sexual harassment at work place में आ जाती हैं। या फिर sexual harassment के एक और भी यहाँ पर डेफिनेशन उन्होंने दी कि अगर आप sexual harassment के लिए या फिर अगर आप यहाँ पर क्या है सेक्सुअल फेवर मांगते हो, अगर नहीं पूरा होता है आप उस महिला को यहाँ पे ह्यूमिलिएट करना शुरू कर देते हो, यानी कि उस महिला को यहाँ पर उसके साथ बदतमीजी करना शुरू कर दिया, उसको यहाँ पर आपने प्रताड़ित करना शुरू कर दिया, तो वो सब यहाँ पर क्या होगा, sexual harassment की ही कैटेगरी में आएगा। अब sexual harassment को रोकने के लिए यहाँ पर कहा गया कि हर प्राइवेट ऑफिस में, हर सरकारी ऑफिस में जिनमें एम्प्लॉयज़ की संख्या 10 से ज़्यादा है, वहाँ पर एक इंटरनल कमेटी का गठन होना चाहिए। अब ये इंटरनल कंप्लेंट्स कमेटी, जिसे अब इंटरनल कमेटी कहा जाता है, उसमें क्या होगा, कहते हैं जी हर एम्प्लॉयर की ये एक जिम्मेवारी होगी कि वो बाय ऑर्डर एक इंटरनल कंप्लेंट्स कमेटी या इंटरनल कमेटी जिसे अब कहा जाता है उसे बनाएं। इस इंटरनल कमेटी के जो मेंबर्स होंगे उनका जो कार्यभार होगा वो लगभग 3 साल का यहाँ पर मिनिमम मैक्सिमम रहेगा। अब ये कमेटी जो होगी, कहता है जी इस कमेटी में मेंबर्स कौन कौन होंगे, इसमें 4 मेंबर्स होंगे। एक तो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होगा जो कि उसी ऑफिस उसी ऑफिस की एक सीनियर महिला कर्मचारी होगी। यानी कि इस कमेटी में जो इंटरनल कमेटी की हमने बात की, इसमें लगभग 4 मेंबर्स होंगे। पहले जो मेंबर होंगी कौन होंगे? पहले तो होंगी जी उसकी चेयरमैन या प्रिसाइडिंग ऑफिसर, जो कि उसी ऑफिस में काम करने वाली एक सीनियर लेवल की महिला है। दूसरी यहाँ पर जो होंगे 2 मेंबर होंगे उसी ऑफिस के एम्प्लॉयज होंगे जो कि इंटरेस्ट रखते हैं महिलाओं की एम्पावरमेंट में या जिनको कानून की जानकारी हो। एंड चौथा जो मेंबर होगा वो कौन होगा? कहता है जी वो एक एनजीओ से आप ला सकते हो या एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन से आप उठाकर ला सकते हो जो कि महिलाओं के कॉज के लिए लड़ रहा हो। सो बेसिकली ये 4 मेंबर्स को इस इंटरनल कंप्लेंट्स कमेटी या इंटरनल कमेटी में रखा जाएगा। अब यह भी स्पष्ट कर दिया गया कि इन 4 में से मिनिमम 50% यानी कि आधे जो हैं, लगभग 2 मेंबर्स जो हैं वो महिलाएं होनी जरूरी है। सो 2 महिलाएं यहां पर इस कमेटी में मिनिमम रहेंगी। सो ये 4 मेंबर्स की इंटरनल कंप्लेंट्स कमेटी रहेगी। अब मैंने कहा कि भाई देखिए, हर केस में इंटरनल कंप्लेंट्स कमेटी या इंटरनल कमेटी नहीं बनाई जाएगी। कई सारे ऐसे दफ्तर होते हैं या ऐसे कार्य करने की जगह होते हैं जहां पर 10 लोग या उससे कम का स्टाफ होता है, तो वो अनऑर्गेनाइज सेक्टर की डेफिनेशन में आ गया, वहां पर जो है इंटरनल कमेटी नहीं बनाई जाती। या फिर मान लीजिए जो महिलाएं दूसरों के घरों में काम कर रही हैं, अब घरों में तो कोई इंटरनल कमेटी नहीं बन सकती, तो ऐसे लोगों के लिए या ऐसी महिलाओं के लिए क्या बनाया जाएगा? ऐसी महिलाओं के लिए लोकल कमेटी बनाई जाएगी सरकार के द्वारा। सेक्शन 6 जो है इस एक्ट का वो स्पष्ट करता है कि हर डिस्ट्रिक्ट लेवल पर एक लोकल कमेटी सरकार के द्वारा बनाई जाएगी। इस लोकल कमेटी के पास बाकी की जो महिलाएं हैं वो शिकायत दर्ज करा सकती हैं sexual harassment की। कहता है जी अब सवाल ये उठा कि क्या जो महिलाएं मान लीजिए लोकल उनके ऑफिस में इंटरनल कमेटी नहीं है, उन्हें शिकायत दर्ज करानी है लोकल कमेटी में, क्या सारी महिलाएं डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में जाया करेंगी लोकल कमेटी को शिकायत दर्ज कराने के लिए? तो जवाब है नहीं। कहते हैं जी हर तालुका लेवल पर, हर यहाँ पर क्या बोलते हैं इसको, ब्लॉक लेवल पर, तालुका लेवल पर, तहसील लेवल पर या फिर वार्ड लेवल पर, शहर है तो वार्ड लेवल पर एक नोडल ऑफिसर नियुक्त किया जाएगा सरकार की द्वारा। अब ये जो महिलाएं हैं जिनके मान लीजिए मेड है, कोई यहाँ पे कुक है, उनके खिलाफ यहाँ पर sexual harassment होती है, तो उन्हें डिस्ट्रिक्ट लेवल पर लोकल कमेटी के ऑफिस जाने की जरूरत नहीं है। आप इस नोडल ऑफिसर को शिकायत दर्ज करवाओ और ये आपकी शिकायत आगे लोकल कमेटी को फॉरवर्ड कर देगा और आगे की कार्रवाई वो लोकल कमेटी करेगी। सो दो कमेटीज का जिक्र हुआ, एक इंटरनल कमेटी जिन ऑर्गेनाइजेशन में एम्प्लॉय 10 से ज्यादा हैं, और एक है लोकल कमेटी, ये उनके लिए जो कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करती हुई महिलाएं हैं उनकी मदद के लिए। अब सेक्शन 9 में आया कि कंप्लेंट ऑफ sexual harassment. अब इसमें बताया गया है प्रोसीजर जिसके तहत यहाँ पे महिलाएं अपनी शिकायत दर्ज करा सकती हैं इंटरनल कमेटी को या लोकल कमेटी को।
सेक्शन 9 में ये स्पष्ट कर दिया गया कि जो भी महिलाएं जिनके खिलाफ sexual harassment का कोई एक्ट होता है वो रिटन कंप्लेंट इंटरनल कमेटी या लोकल कमेटी को दर्ज कराएंगी within 3 months of this incident. मान लीजिए आज कोई इंसिडेंस होता है तो 3 महीने के अंदर अंदर महिलाएं जो हैं अपनी शिकायत दर्ज करा सकती हैं। किसी महिला को मल्टीपल इंसिडेंट्स यहाँ पर झेलने पड़ते हैं लोकल sexual harassment के, तो आखिरी इंसिडेंट्स के 3 महीने के अंदर अंदर शिकायत दर्ज कराई जा सकती है उस महिला के द्वारा इंटरनल या लोकल कमेटी में। अब कई बार क्या होता है कि 3 महीने से ज़्यादा समय बीत जाता है और महिला शिकायत दर्ज नहीं कराती है। ऐसे में अगर लोकल कमेटी या इंटरनल कमेटी को लगता है कि महिला की जो डर था या जो महिला ने कारण दिया कि मैं 3 महीने से ज़्यादा समय बीत गया और शिकायत नहीं दर्ज करवा पाई, तो अगर उन्हें वो कारण जायज़ लगता है तो वो 3 महीने बीत जाने के बाद भी उस महिला की शिकायत को उठा लेंगे। कई बार क्या होता है कि महिला कहती है जी मेरे पास तो मुझे यहाँ पर जान से मारने की धमकी दी गई थी, या मुझे यहाँ पर नौकरी से निकालने की धमकी दी गई थी, या कोई भी वजह हो सकती है जिसकी वजह से मैंने ये शिकायत पहले दर्ज नहीं कराई। तो अगर इंटरनल कमेटी को लगता है कि यार वाकई में रीज़न जेन्युइन है तो इंटरनल कमेटी 3 महीने बाद भी वो शिकायत उठा लेगी। अब होगा क्या? अब देखिए, बहुत सारी ऐसी महिलाएं हमें देखने को मिलती हैं जो कि कोर्ट कचहरी के चक्कर से बचना चाहती हैं, जिन्हें लगता है कि कोर्ट कचहरी जाने पर उनको यहाँ पर और भी कई सारी दिक्कतें फेस करनी पड़ेंगी, तो ऐसे में वो क्या करती हैं, शिकायत दर्ज ही नहीं करवाती हैं। ऐसी महिलाओं के लिए भी यहाँ पर क्या हुआ कि कोर्ट कचहरी जाना वो नहीं चाहती, तो उनकी सहूलियत के लिए यहाँ पर सेक्शन 10 आप देख सकते हैं जो कि बात करता है कॉन्सिलिएशन की। सेक्शन 10 में कहा गया कि कई बार महिलाओं को लगता है कि भाई हमें कोर्ट नहीं जाना है, और वो कंप्लेंट्स कमेटी को या इंटरनल कमेटी को या लोकल कमेटी को अपना लेटर लिख देती हैं कि भाई हमें यहाँ पर जो है कोर्ट नहीं जाना है, हमारा समझौता करवा दो। जो भी यहाँ पर आरोपी है जिसके ऊपर उन्होंने आरोप लगाया कि भाई मिस्टर XYZ मेरे ही ऑफिस में काम करता है, उसने sexual harassment की है मेरे खिलाफ, तो आप उस व्यक्ति के साथ मेरा समझौता करवा दो। महिला की इस रिक्वेस्ट के बेसिस पर इंटरनल कमेटी जो है वो यहाँ पर इन दोनों के बीच में, यानी कि शिकायतकर्ता महिला के बीच में और रिस्पोंडेंट के बीच में समझौता या कॉन्सिलिएशन करवा सकती है। समझौते का मतलब कहीं ये नहीं होगा कि जो रिस्पोंडेंट है यानी कि जो आरोपी है उसको यहाँ पर महिला को कुछ पैसे देने के लिए कहा जा सकता है, ये नहीं होगा। यहाँ पर समझौते का मतलब है कि दोनों के बीच की जो मिसअंडरस्टैंडिंग थी या जो इसका महिला का जो आरोप था उसके ऊपर उसने माफ़ी मांग ली, इतने में महिला संतुष्ट है तो ये मामला यहीं ख़त्म हो जाएगा। लेकिन मान लीजिए महिला यहाँ पर समझौता नहीं चाहती है, वो चाहती है कि कानूनी कार्रवाई हो। ऐसे में यहाँ पर सेक्शन 11 में कहा गया है कि जो इंटरनल कमेटी है या फिर जो लोकल कमेटी है वो अपनी इंक्वायरी करेगी, सबूत जुटाएगी, सभी से पूछताछ जिससे भी करनी है उन सब से पूछताछ करेगी। और यहाँ पर अगर इंटरनल कमेटी को या लोकल कमेटी को लगता है कि वाकई में कंप्लेंट यहाँ पर सही है तो क्या होगा, आगे पुलिस को जो है शिकायत फॉरवर्ड कर दी जाएगी। Within 7 days of the finding of inquiry यहाँ पर क्या होगा, पुलिस को जहाँ यहाँ पे शिकायत आगे फॉरवर्ड कर दी जाएगी। यहाँ पे लिखा भी हुआ है, subject to the provisions of section 10 the internal committee और the local committee as the case may be shall where the respondent is an employee proceed to make inquiry into the complaint. In the case of the domestic worker, the local committee will make the inquiry. If the prima facie case exists, forward the complaint to the police. यानी कि अगर कमेटी को लगता है, इंटरनल कमेटी को लगता है ऑफिस की कि वाकई में एक ऑफिस के कर्मचारी, मेल कर्मचारी ने फीमेल कर्मचारी के खिलाफ sexual harassment की है, तो आगे पुलिस को शिकायत दर्ज करा दी जाएगी। सेक्शन 509 यहाँ पर मुख्य धारा है आईपीसी की जिसके तहत ये शिकायतें दर्ज होती हैं, because अगर इससे ज़्यादा एग्रेवेटेड केसेस होते हैं तो फिर वो रेप की कैटेगरी में आ जाते हैं या फिर यहाँ पर मोडेस्टी को, यहाँ पे विमेंस मोडेस्टी को यहाँ पे डिस्टर्ब करने की कैटेगरी में आ जाते हैं। सो वो सभी यहाँ पे जो भी धारा के तहत यहाँ पर केस बनता है वो उसके तहत यहाँ पर पुलिस को केस दर्ज करा दिया जाएगा। नाउ साथ में ये भी बता दिया गया कि जब इंटरनल कमेटी यहाँ पर पूरी इंक्वायरी कर रही है तो उन्हें एक सिविल कोर्ट की सारी पावर्स मिली होंगी। अब सेक्शन 12 में यहाँ पर बात किया गया कि जब इंक्वायरी पेंडिंग है, मान लीजिए आज एक महिला ने शिकायत दर्ज कराई और वो चाहती हैं कि इंक्वायरी की जाए इंटरनल कमेटी के द्वारा। अब इंटरनल कमेटी अपना टाइम ले रही है शिकायत को इंक्वायरी करने में। अब जब इंक्वायरी चल रही है उस समय में अगर महिला को लगता है कि मैं ऑफिस नहीं आ सकती हूं क्योंकि वो व्यक्ति भी ऑफिस आता है जिसने sexual harassment की है, तो महिला यहाँ पर क्या कर सकती है, रिक्वेस्ट कर सकती है इंटरनल कमेटी से कि भाई मेरे को यहाँ पर किसी और ऑफिस में ट्रांसफ़र किया जाए या उस व्यक्ति को किसी और ऑफिस में ट्रांसफ़र किया जाए या फिर मुझे छुट्टी दी जाए। और इंक्वायरी कमेटी आगे ये जो रिक्वेस्ट होगी महिला की ये एम्प्लॉयर को फॉरवर्ड कर देगी और उसे यहाँ पर एक्शन लेना चाहिए। फिर क्या होता है जी, सेक्शन 14 में पनिशमेंट फॉर फॉल्स और मिलिशियस केसेस। अब देखिए भाई, कई केसेस में ये भी पाया गया कि महिलाओं और के द्वारा जो शिकायतें दर्ज कराई गई वो झूठी मिली। अब ऐसे में उसके लिए भी प्रावधान है कि अगर एक महिला के द्वारा झूठी शिकायत दर्ज कराई जाती है इंटरनल कमेटी या लोकल कमेटी को, तो उसके लिए भी यहाँ पर जो है सजा का प्रावधान रखा गया है। क्या कहता है जी, where the internal committee और the local committee arrive at the conclusion that the allegation against the respondent is malicious, it may recommend to the employer और the district officer to take action against the women under section 9 in accordance with the provisions of the service rule. यानी कि जो उस ऑर्गेनाइजेशन के सर्विस रूल्स हैं उस सर्विस रूल्स के तहत यहाँ पर महिला के खिलाफ यहाँ पर एक्शन लिया जा सकता है। लेकिन अगर मान लीजिए एक महिला ने यहाँ पर शिकायत दर्ज करा दी, इंटरनल कमेटी को शिकायत दर्ज करा दी, अब वो सबूत नहीं दे पाई, अब ऐसे में ये तो प्रूव हुआ नहीं कि उस व्यक्ति ने वाकई में महिला को यहाँ पर छेड़ा था या फिर कोई यहाँ पे हरासमेंट हुई थी, लेकिन ये भी कहाँ प्रूव हुआ कि महिला की शिकायत झूठी थी।
तो यहाँ पर कोई यहाँ पर कार्रवाई महिला के खिलाफ नहीं होगी। यानी कि जब प्रूव हो जाए कि महिला की दर्ज कराई गई शिकायत झूठी थी तभी महिला के खिलाफ कार्रवाई होगी, लेकिन जब तक ये प्रूव नहीं होता कि महिला के द्वारा शिकायत दर्ज कराई गई झूठी थी, तब तक महिला के ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होगी। सेक्शन 19 में यहाँ पर एक और आखिरी बात जो हमने करनी है वो ये कि सेक्शन 19 में यहाँ पर जो एम्प्लॉयर्स हैं, यानी कि जो ऑफिस रनिंग जो एम्प्लॉयर्स हैं, उनकी भी कुछ जिम्मेवारियां यहाँ पर तय की गई हैं, वो भी हम यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहली जो ड्यूटी एम्प्लॉयर्स की है वो ये कि they have to provide a safe working environment to at the work place, यानी कि जो भी एम्प्लॉयर्स हैं उन्हें यहाँ पर एक सेफ वर्किंग एनवायरनमेंट महिलाओं को प्रोवाइड करनी होगी। Display at any prominent place in the work place the penal consequences of sexual harassment. अब देखिए भाई, अवेयरनेस जनरेट करने के लिए, एक डर बिठाने के लिए, डेटरेंस बिठाने के लिए लोगों के मन में, एक प्रोमिनेंट प्लेस पर आपको अपने ऑफिस में sexual harassment के पीनल कॉन्सिक्वेंसेज, यानी कि उसका क्या नतीजा हो सकता है, क्या सज़ा होगी, वो भी आपको डिस्प्ले करने चाहिए। साथ में ही आपको ऑर्गेनाइज करनी चाहिए वर्क प्लेस पे ऑर्गेनाइज करनी चाहिए आपको वर्कशॉप्स या फिर अवेयरनेस जनरेटिंग कोई भी प्रोग्राम आप यहाँ पर ऑर्गेनाइज कर सकते हो अपने ऑफिस में। फिर कहता है जी provide necessary facilities to the internal committee for dealing with the cases. अब इंटरनल कमेटी को भी यहाँ पे जो भी रिक्वायरमेंट्स होती हैं ऑफिस स्पेस की या फिर प्रॉपर कमेटी बनानी चाहिए और उसको जो भी स्टेशनरी या जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं वो सारी मदद यहाँ पर प्रोवाइड की जानी चाहिए। Assistance to the women if she chooses to file complaint, police complaint. अगर मान लीजिए कोई महिला कर्मी यहाँ पर पुलिस कंप्लेंट फाइल करना चाहती है after inquiry of the internal committee, तो आप एम्प्लॉयर के नाते भी आपकी ये जिम्मेवारी है कि उस महिला की पूरी मदद करनी चाहिए। अब कई बार क्या होता है कि मान लीजिए महिला ऑफिस के काम से कहीं बाहर गई थी, बाहर किसी दूसरी ऑर्गेनाइजेशन के व्यक्ति ने महिला के खिलाफ यहाँ पर sexual harassment की। अब ऐसे में क्या होगा, महिला की जिम्मेवारी, जो एम्प्लॉयर है उसकी जिम्मेवारी होगी कि वो उस महिला को जितनी भी पॉसिबल मदद है वो यहाँ पर प्रोवाइड करें पुलिस को केस फाइल करने में, पुलिस तक केस फाइल करने में। सो ये थे कुछ जिम्मेवारियां जो कि एक एम्प्लॉयर की होती हैं। I hope कि आपको ये पूरे एक्ट का सार समझ आया होगा। एंड अगली वीडियो में फिर एक बार मिलेंगे। हाँ, एक चीज़ बता दूं कि ये जो एक्ट है ये सिर्फ एग्जामिनेशन के लिए ही ज़रूरी नहीं है। अगर आपके घर पे भी कोई महिला यहाँ पर काम करने के लिए आ रही हैं तब भी ये उतना ही ज़रूरी है जितना कि बाकी सबके लिए ज़रूरी है। सो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगली वीडियो में फिर एक बार मिलेंगे। Till then thank you and have a great day ahead.